इंडी गठबंधन के नेतागण दें जवाब। 118 नरसंहार बिहार में, उसमें जिन लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र में चुनाव होना है, वहाँ अट्ठासी नरसंहार हुआ। बिहार मांगे जवाब। तेजस्वी यादव माँ पिता का दो हिसाब।
बिहार मांगे जवाब, माता पिता के विषाक्त राजनीति का दो हिसाब। नमस्कार, मैं प्रशांत और आप देख रहे हैं The HD News. आज जदयू के मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार ने अपने एक हैंडल पर पोस्ट लिखते हुए बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के ऊपर निशाना साधा है। निशाना साधते हुए उनके पिताजी को भी निशाने पर लिया है। उन्होंने लिखा है अपने एक हैंडल पर कि बिहार मांग रहा है हिसाब, अपने माता पिता के विषाक्त राजनीति का दो जवाब। क्या कुछ लिखते हैं एक हैंडल पर नीरज, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। बिहार मांगे जवाब, माता पिता के विषाक्त राजनीति का दो हिसाब। एक जून को मतदान संपन्न होने वाले लोकसभा क्षेत्रों में हुए अट्ठासी नरसंहार में छह सौ चौहत्तर लोगों की हत्या हुई। इसका जवाब देते तेजस्वी यादव, गुनाहगार कौन, इस पर क्यों हो मौन? और ऐसा कहते हुए उन्होंने अपने सोशल मीडिया एक्स हैंडल पर पोस्ट डाला है। इसके साथ ही ग्राफिक्स भी पोस्ट किया है जिसमें साफ तौर पे वो दिखा रहे हैं तस्वीरों में लालू प्रसाद यादव और RabriDevi दिख रही हैं। इसमें लिखा है पत, पति पत्नी का राज पंद्रह साल का। इसमें लिखा वो दिखा रहे हैं ग्राफिक्स के माध्यम से कि 118 नरसंहार वाला बिहार एक जून एक जून को होने वाले इन आठ लोकसभा क्षेत्रों में हुए नरसंहार कौन कौन से हैं उसके जानकारी भी दिया यहाँ पर नीरज कुमार ने। अट्ठासी नरसंहार हुए जिसमें छह सौ चौहत्तर लोग मारे गए। जहानाबाद में छब्बीस नरसंहार हुए जिसमें दो सौ पचासी लोग मारे गए। सासाराम में पाँच नरसंहार हुए जिसमें बाईस लोग मारे गए। आरा में इकतीस नरसंहार हुए जिसमें एक सौ अट्ठासी लोग मारे गए। बक्सर में दो नरसंहार हुए जिसमें सोलह लोग मारे गए। औरंगाबाद में पांच नरसंहार हुए जिसमें इक्यावन लोग मारे गए। ये सभी काराकाट लोकसभा क्षेत्र के थे। नालंदा में चार नरसंहार हुए जिसमें सोलह लोग मारे गए। पटना में पंद्रह नरसंहार हुए जिसमें से छियानवे लोग मारे गए। और ये क्षेत्र पाटलिपुत्र और पटना साहिब दोनों ही थे। और मैं आपको बता दूं कि इन सभी लोकसभा सीटों पर आठ लोकसभा सीटों पर जो है वो मतदान होना है एक जून को, जो कि इस लोकसभा चुनाव के आखिरी चरण का मतदान होगा। उससे पहले नीरज कुमार ने यह तीखा हमला ग्राफिक्स के और एक सैंडल के पोस्ट के माध्यम से किया है बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के ऊपर, और साथ ही एक वीडियो भी पोस्ट किया है, उसमें भी वो तेजस्वी यादव के ऊपर हमला करते नजर आ रहे हैं। क्या कुछ कह रहे नीरज, सुनिए।
इंडी गठबंधन के नेतागण दें जवाब।
118 नरसंहार बिहार में, उसमें जिन लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र में चुनाव होना है वहां 88 नरसंहार हुआ। बिहार मांगे जवाब, तेजस्वी यादव मां पिता का दो हिसाब। राजनैतिक संहार करने के लिए जनता तैयार है। उन मां बहनों के आंख के आंसू, जिनका आंख का आंसू के गुनाहगार आपके मां पिता रहे हैं, जिन मां बहनों की चित्कार की आवाज आज भी कानों में लोगों का गूंजता है, तो गुनाहगार कौन था, इस पर मौन क्यों है? तेजस्वी यादव, अब अंतिम चरण का चुनाव है, अपनी जुबान खोलिए कि गुनाहगार कौन।
तो सुना आपने किस प्रकार से जदयू के मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार ने बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव पे सीधा हमला बोलते हुए उन पे आरोप लगाया है कि बिहार में जितने नरसंहार हुए हैं उन सभी का हिसाब क्यों नहीं दे रहे हैं, क्यों मौन है। उनके साथ साथ उनके माता-पिता के शासनकाल का भी चर्चा कर रहे हैं, क्योंकि ये जो नरसंहार के आरोप लगाए नीरज, वो सभी उनके माता-पिता के शासनकाल में हुए थे। तो इन्हीं सभी खबरों के साथ जुड़े रहेगा The HD News के साथ। धन्यवाद।